वेलकम दोस्तों, आज ये वीडियो में जानने वाले हैं कैरियर कंपनी का रूफटॉप मॉडल पैकेज ऐसी है। इसका बेल्ट वगैरह एडजस्ट करने के बारे में जानेंगे, इसका कुछ टेक्निकल चीज़ जानेंगे, कैसे हम सेट करते हैं, एडजस्ट करते हैं। ये हमारा देख सकते भी टाइट है तो इसे हम लूज कैसे करेंगे, या फिर लूज रहता है तो टाइट कैसे करेंगे। तो आप देख सकते रहेंगे ये कैरियर का कंपनी है, कैरियर कंपनी का रूफटॉप मॉडल पैकेज ऐसी है, सोलह टन का है, दो कंप्रेसर है, दो इवेपोरेटर है, दो कंडेंसर फैन है, यानी सब कुछ है। बट इसके अंदर जब ब्लोअर लगा रहता है इंडोर के इवेपोरेटर साइड में, वो सिंगल है, एक ही साइड लगा हुआ है, एक ही लगा हुआ है। तो इसके बारे में हम जानेंगे, देखेंगे कैसे क्या रहता है डिटेल्स में। अगर आप नए हैं, आप रियली में आप गल्फ कंट्री में आना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं कैसे वर्क करता है, तो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखें। ये फुल इन्फॉर्मेशन आपको प्रैक्टिकल चीज़ देखने जानने को मिलेगा। यह वीडियो देखेंगे तो आपको ई एच यू हो गया, एफ सी यू हो गया, या फिर कोई मॉडल का या पैकेज वगैरह हो गया, एसी यूनिट हो गया, बोल्ट मोटर के बारे में समझ सकते रहेंगे। सेटअप सेटिंग वगैरह किस तरह से रहता है जान सकते देख सकते रहेंगे। बट एक चीज़ बता दें, हर एक कंपनी का, हर एक मोटर का मोटर का मॉडल थोड़ा अलग अलग डिफरेंस रहता है। ये देख सकते रहेंगे, ये हमारा ब्लोअर है और ये मोटर है, और इवापोरेटर भी देख सकते रहेंगे, दो पार्ट में लगा हुआ, दो चीज़ लगा हुआ है। जैसा कि हमने कहा था, इवापोरेटर जो है कंप्रेसर, दो कंप्रेसर है इसमें, दो कंप्रेसर होने की वजह से दो इवापोरेटर अलग पार्ट में डिवाइड है। ये हमारे देख सकते रहेंगे, इसी में एक इवापोरेटर साइड है, एक कंडेंसर साइड है। तो आगे हम चीज़ जानेंगे, इसका रिव्यू करेंगे, देखेंगे, टेक्निकल चीज़ और भी जानेंगे, कंट्रोल्स वगैरह, एरिया के बारे में, ट्रबल शूट के बारे में, वन बाई वन और, और भी हमारा वीडियो बना हुआ है, इसका वायरिंग भी बना हुआ है। और भी आप जानना, देखना, सीखना चाहेंगे तो हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने जो बेल आता है ऑल नोटिफिकेशन उसे ऑन जरूर करें। तो अभी देख सकते रहेंगे, हमें मोटर को अरेंजमेंट करने के लिए नीचे बेस है, ये दो बोल्ट है, इसे हम लूज करेंगे। देख सकते रहेंगे टाइट है, ये लूज करेंगे क्योंकि हमारा बेल्ट जो है टाइट है। टाइट होने की वजह से क्या हो रहा था, रूम में आवाज़ ज़्यादा हो रहा था, एयर फ्लो ज़्यादा हो रहा था, या फिर मोटर जो है पुली जो है गर्म हो रहा था, ये सब प्रॉब्लम होता है। तो इसे हम ज़्यादा टाइट भी नहीं रखेंगे, ज़्यादा लूज भी नहीं रखेंगे। ज़्यादा टेम्पर टाइट रखेंगे तो मोटर के ऊपर, शाफ्ट के ऊपर लोड आता है, बेयरिंग वगैरह ख़राब हो सकता रहेगा, या फिर ज़्यादा क्रॉस हो सकता रहेगा, नॉइज़ हो सकता रहेगा, आवाज़ हो सकता रहेगा। तो यहाँ से हम जो बेस का बेल्ट रहता है उसे लूज करेंगे और यहाँ से हम घुमा कर दिखाते हैं। आप देख सकते हैं नॉर्मली फ्री चल रहा है, बट ये क्या हो रहा है, आवाज़ कर रहा है। और यहाँ पर देख सकते रहेंगे, यहाँ से जो बेस का बोल्ट है, इस बोल्ट को हम खोल के खोल लेते हैं। आ, ये बोल्ट जो रहता है डिफरेंट साइज़ के हो जाते हैं। आ, कई बार किसी में आपको दस का स्पैनर लग सकता रहेगा, किसी में तेरह का या पंद्रह, अट्ठारह, उन्नीस, उन्नीस का। ये अलग कैपेसिटी एच यू है तो उसमें बड़े बड़े मोटर रहते हैं तो बड़े कैपेसिटी के लगेंगे। बट एच यू भी रहता है, उसमें भी कुछ इस तरह से ही आपको देखने को मिलता है। इस तरह से मोटर लगा रहता है, ब्लोअर लगा रहता है, बेल्ट लगा रहता है, उसमें भी एच यू में लगा रहता है। ये भी जो है कि ऑपरेटर साइड में जो हमारा है एच यू मॉडल है, और कंडेंसर जो है नॉर्मल एसी सेंट्रल एसी है।
बेल्ट दे सकते रहेंगे, बी सिक्सटी सिक्स लगा हुआ है, बैंडो कंपनी का है, बी सिक्सटी सिक्स लगा हुआ है, आप दे सकते रहेंगे। बैंडो कंपनी जो रहता है क्वालिटी अच्छा आता है, लॉन्ग टाइम चलता है, मेड इन इंडिया ही रहता है बना हुआ। और यहाँ पर देख सकते रहेंगे ये हम लूज करेंगे आगे, जिससे हमारा मोटर जो है आगे पीछे हो कर सके। तो आप देख सकते रहेंगे यहाँ से हम लूज कर लेते हैं, फुल लूज, पूरा लूज करेंगे। आ, बाकी और भी इसका वायरिंग है, टेक्निकल चीज़ें है, ट्रबल शूट है, तो उसका हमारा बहुत सी वीडियो बना हुआ है, इसका वायरिंग का भी बना हुआ है। ये मोटर जो है थ्री फेस है, तो थ्री फेस का प्रोटेक्शन और क्या रहता है, कॉन्टेक्टर कैसा रहता है, कैसा कनेक्शन वायरिंग रहता है। अगर भी इंटरेस्टेड हैं, जानना चाहते हैं और भी इसके बारे में, तो आप कमेंट में बता सकते रहेंगे क्या चीज़ के बारे में जानना सीखना चाहेंगे, आपको क्या चीज़ यूज़ के लिए यूज़फुल हो सकता रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं इस गेम के बारे में। आ, ये हमारा कैरियर का है, उसके बाद यूरोप का है या फिर ट्रेन का है, जो ये सब मॉडल है ज़्यादातर हमारे आउट ऑफ कंट्री में देखने को मिलता है। तो अभी देख सकते हैं अभी भी हमारे टाइट है, ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। हम बोल्ट लूज करेंगे और यहाँ से टाइट करके बेल्ट को इस तरह से हाथ से टेस्ट करके देखते रहेंगे हमारा लूज हुआ या नहीं होगा या टाइट है। तो यहाँ से और हम थोड़ा सा और लूज करेंगे यहाँ पर, और फिर बेस वगैरह को भी हम थोड़ा सा लूज पहले कर लेना है। बेस वगैरह हमारा लूज रहेगा तभी हमारा आगे पीछे मूव करेगा। तो आप देख सकते रहेंगे अभी भी हमारा टाइट है, ज़्यादा लूज नहीं हुआ है। तो इसको और भी हम यहाँ से लूज कर लेते हैं बेस बोल्ट को, ये भी टाइट है। आ, कभी भी चीज़ ध्यान देखें आप मोटर को जो इस तरह से अप डाउन करते हैं, आगे पीछे करते हैं, तो पहले आप मार्किंग कर लें। अगर फर्स्ट टाइम में कुछ प्रॉब्लम है, चाहे बेल्ट चेंज कर रहे हैं, कई बार बेल्ट हमें इस तरह से क्यों ज़रूरत पड़ता है, कई बार हम बेल्ट जो मार्केट में लेते हैं या सेम मॉडल का हमारे पास नहीं रहता। एग्जाम्पल अभी बी सिक्सटी सिक्स लगा हुआ है, कई बार होता है हमारे पास बी सिक्सटी नहीं है, बी सिक्सटी है ओनली है या फिफ्टी है, तो टाइम में क्या होगा, छोटा हो जाएगा। तो छोटा हो जाएगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसे एडजस्ट करना पड़ जाता है, आगे पीछे लेना करना पड़ जाता है। तो टाइम में हमें इस तरह से खोल करके बेल्ट मोटर को जो बोल्डर रहता है इसे हम लूज करके आगे कर सकते रहेंगे। अगर हमारे पास सिक्सटी है या सेवेंटी मिल गया है तो टाइम में पीछे लेना पड़ेगा मोटर को, अगर बेल्ट छोटा है तो आगे लेना पड़ेगा। तो सब चीज़ें नॉर्मली हमारा मेंटेनेंस वर्क करते हैं तो ये सब चीज़ें काम आता है, सब चीज़ें हमें मालूम होना चाहिए किस तरह से हम एडजस्ट करेंगे, आगे पीछे मोटर को लेते हैं और बेल्ट वगैरह लूज़ करते हैं, क्या चीज़ रहता है। तो आप देख सकते रहेंगे यहाँ से हम अभी नॉर्मल थोड़ा सा आ रहा है और इसको हम आगे कर लेते हैं। देख सकते हैं ठोक करके चाहे जिस भी हैमर की मदद से, क्योंकि रहता है क्योंकि प्रॉपर लूज नहीं रहेगा, कई बार इसके बोल्ट वगैरह जाम हो जाता है। तभी देख सकते रहेंगे अभी नॉर्मल हो गया है, अभी टाइट नहीं है, नॉर्मल थोड़ा आ गया है, तो इतना अभी चलेगा। कुछ इस तरह से हमें फ्लेक्स होना चाहिए। आ, बाकी चीज़ें और भी इसके बारे में जानेंगे किस तरह से इसका वायरिंग कनेक्शन रहता है और उसमें क्या क्या रहता है, पुली को किस तरह से अरेंजमेंट करते हैं, एडजस्ट करते हैं, वो अलग चीज़ें जानेंगे। कई बार हो जाता है हमारा बेल्ट बार बार टूट जाता है या बार बार उतर जाता है, बार बार टूट जा रहा है, उतर जा रहा है, तो उसका मतलब जो हमारा पुली है, मोटर का पुली और ब्लोअर का पुली, ये दोनों सेम टू सेम नहीं है, स्टेट में नहीं है, यानी मैचिंग में नहीं है, क्रॉस है।
अगर क्रॉस रहेगा तो कंडीशन में होता क्या है, इस तरह से हमारा बार बार बेल्ट टूटेगा या चल चल के उतर जाएगा या प्रॉब्लम करेगा। उस तरह से प्रॉब्लम कर रहा है या परेशान है तो उसके लिए भी हम जानेंगे। पहले और वीडियो बना हुआ है बट ओल्ड मॉडल का है, तभी न्यू मॉडल में भी हम देखने वाले हैं, जानने वाले हैं किस तरह से इसको एडजस्ट करते हैं, अरेंजमेंट करते हैं, सेट करते हैं। बट ये वीडियो में जानने की कोशिश की है बेसिक चीज़ें किस तरह से हम एडजस्ट करते हैं, आ, मोटर के बुश को, मोटर को बेस को आगे पीछे करते हैं। हम देख सकते रहेंगे ये मॉडल जो है, जो ए एच यू रहता है उसमें भी कुछ इस तरह से ही रहेगा। हमारा ब्लोअर रहता है, मोटर रहता है। एच यू में भी देखते रहेंगे, यहाँ पर एच यू का हो गया या फिर पैकेज का हो गया, रूफटॉप मॉडल, ये दो के दोनों में कुछ इस तरह से बेल्ट ड्राइव यूज होते हैं, बेल्ट होते हैं।
तो अब जैसे।
बेल्ट का साइज जो है कैपेसिटी के हिसाब से कितना एच पी का मोटर है और कितना सी एफ एम का ब्लोअर है, उस हिसाब से डिपेंड होता है, छोटा बड़ा यूज होता है। किसी किसी में दो टाइप के होते हैं और बेल्ट भी जो आते हैं दो टाइप के और भी टाइप के आते हैं। नॉर्मल बेल्ट देख सकते हैं, V type, V type belt बोला जाता है। आ, कभी भी आप इस तरह से ब्लोअर को निकालते हैं मोटर को, तो यहाँ पर मार्किंग कर लें, जिससे हमें निकालने लगाने में आसानी रहेगा। तो आशा करता हूँ ज़रूर आपको कुछ जानकारी मिला रहेगा किस तरह से हम मोटर को एडजस्ट करते हैं, मूव करते हैं, आगे पीछे करते हैं। हाँ, मोटर जो रहता है अलग कंपनी का वो अलग थोड़ा डिफरेंस हो सकता रहेगा, साइज भी थोड़ा डिफरेंस हो सकता हो सकता रहेगा, मॉडल भी डिफरेंस रहेगा। तो हिसाब से आप साइट पर जाएंगे, देखेंगे, ओपन करेंगे तो आपको मालूम चलेगा किस तरह से रहेगा। ये वीडियो में बस थोड़ा सा आपको हैंड देने की कोशिश की है किस तरह से हम एडजस्ट करते हैं अगर हमारा बेल्ट लूज होता है या फिर टाइट होता है। तो आशा करता हूँ आपको जरूर इन्फॉर्मेशन मिला रहेगा। ये वीडियो आप उन लोग पास शेयर करें जो लोग कोर्सेज कर रहे हैं, नए टेक्नीशियन हैं, खास कर फील्ड में आना चाहते हैं, वो लोग भी जान सके, सीख सके, देख सके। आप भी नए लोग का हेल्प ज़रूर करें। ये वीडियो आप फेसबुक ग्रुप हो गया या सोशल मीडिया पर या व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें, जो लोग कोर्स नए टेक्नीशियन हैं वो लोग भी देख सके, सीख सके, जान सके। तो ये वीडियो का फीडबैक दीजिए, कोई जानकारी मिला है या नहीं मिला। आज आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.